Hello and welcome student, आप सभी का स्वागत है the online guru में। मैं हूं SUNIL SHARMA और आज आपके लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आया हूं RMS का। जिन भी बच्चों ने फॉर्म फिलअप किया था और एग्ज़ाम दिया था CET 2020 का, उनके रिज़ल्ट आ चुके हैं। तो आज हम इस सेशन के अंदर देखने वाले हैं कि आप लोग अपना रिज़ल्ट किस टाइप से डाउनलोड करेंगे, कहाँ पे आपको अपना रिज़ल्ट देखने को मिलेगा और जो बच्चे इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट हुए हैं उनके लिए जो हमारे फ्री Online Classes हैं वो आप कैसे अवेल कर सकते हैं। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करेंगे। उसके पहले चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन टाइम पे मिलते रहें। तो देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जाएंगे Rashtriya Military Schools dot edu dot in के अंदर। ये सेम लिंक मैं आप लोगों को नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल कर दूंगा। जैसे ही आप इस वेबसाइट पे जाते हैं आपको यहाँ पे CET कॉर्नर के अंदर ऐसे स्क्रॉल होती हुई इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी। ठीक है, इसी वेबसाइट पे आपको क्या करना है, इस CET कॉर्नर पे आएंगे और CET कॉर्नर पे जैसे ही आपके सामने आता है CET 2020 result, इसे आप लोगों को क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे इस विंडो के अंदर आपको क्या करना है, अपने 6 डिजिट का रोल नंबर यहाँ पे टाइप करना है। सपोज करता हूँ 0 1 2 3 4 आपका रोल नंबर था, ठीक है, तो उसे हम लोग टाइप कर लेते हैं 0 1 2 3 एंड 4। ठीक है, यहाँ पे अब इसे आप लोग जैसे ही टाइप करते हैं आपको अपनी क्लास टाइप करनी है, चाहे आप 6th क्लास के लिए थे या 9th क्लास के लिए थे। साथ ही साथ आपका जो डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे मैं एज इट इज़ कुछ भी अपने अकॉर्डिंग फिल कर रहा हूँ। आप इसे फिल करेंगे और शो रिजल्ट पे जाएंगे। जैसे ही आप शो रिजल्ट पे जाते हैं आपको यहाँ पे अपना पूरा का पूरा डिटेल्स, अगर आप सिलेक्ट हुए हैं तो एडमिट कार्ड मिल जाएगा, अगर नहीं हुए हैं तो रिजेक्टेड आपको लिखा हुआ दिखाई दे देगा। तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, अपने रिजल्ट को देख सकते हैं कि आपका रिजल्ट क्या रहा था, और अगर आप सिलेक्टेड हैं तो इंटरव्यू का जो कॉल लेटर है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जैसा कि इंटरव्यू नाइन्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ है, यानी कि नाइन्थ ऑफ नवंबर को आपका इंटरव्यू है, तो इंटरव्यू के लिए हमारे फ्री ऑनलाइन सेशंस भी अवेलेबल हैं। उन ऑनलाइन सेशंस के लिए आप मुझे WhatsApp नंबर पे, जो कि नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिए गए हैं, 7737653468 पर WhatsApp के थ्रू मैसेज करेंगे, आपको वहाँ पे इंटरव्यू की सारी डिटेल्स अवेलेबल करवा दी जाएगी। तो आई होप इस सेशन से आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि किस टाइप से आप अपने Interview के लेटर को और अपने CET 2020 के रिजल्ट को डाउनलोड करेंगे। और अगर आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है और आप एज क्राइटेरिया में हैं और अगला CET जो कि 21 का है उसमें अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, तो हमारे Online Classes से जुड़ सकते हैं ताकि आपका श्योर सिलेक्शन हो जाए। तो चलिए मिलेंगे आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।